हेलो एवरीवन, मेरा नाम है RENU KAUSHIK और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमने एक रिसर्च सीरीज स्टार्ट की हुई है जिसमें मैंने मोस्टली आपको बहुत सारे टॉपिक जो है वो क्लियर कराए हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा seminar and conference के ऊपर, और जो हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें मैं सिंपोजियम एंड वर्कशॉप आपको, अ, जो है प्रोवाइड कराऊंगी कुछ क्वेश्चंस के साथ भी। तो आप इस वीडियो को भी एंड तक देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में भी मैंने कुछ क्वेश्चंस के थ्रू इस टॉपिक को क्लियर कराने की कोशिश की है। तो आइए बात करते हैं आज के टॉपिक के बारे में जो है हमारा seminar and conference के ऊपर। पहला है हमारा seminar. देखिए seminar क्या होता है। Seminar एक स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल है, मतलब कि एक छोटा ग्रुप जिसमें क्या होता है, जिसमें जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो आपस में क्या करते हैं, एक ग्रुप ऑफ एक्सपर्टीज होता है जिसमें जो लोग हैं वो आपस में क्या करते हैं, किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर डिस्कशन करते हैं, आइडियाज़ को एक्सचेंज करते हैं। ये एज ए लेक्चर लगता है जिस टाइम पर, अ, seminar प्रोवाइड किए जाते हैं तो ये लगता है जैसे एज ए लेक्चर हम एक तरीके से, अ, लेक्चर ले रहे हों, ऐसा लगता है कुछ seminar. तो seminar जो होते हैं वो हमारे क्या होते हैं, वो हमारे तीन से चार घंटे, चार से पाँच घंटे हो सकते हैं या फिर एक पूरे दिन के लिए हो सकते हैं, लेकिन इन्हें एक से ज़्यादा, एक से ज़्यादा दिन के लिए इनको एक्सटेंड नहीं किया जाता है, ठीक है। और ये लेस स्ट्रक्चर होते हैं, मतलब कि मोर मोस्ट फॉर्मल नहीं होते हैं ज़्यादा, ये कम फॉर्मल होते हैं, लेकिन इनको ज़्यादातर यूज़ कहाँ किया जाता है, इनको ज़्यादातर यूज़ किया जाता है अकेडमिक बैकग्राउंड के अंदर, ठीक है। एजुकेशन पर्पज़ के लिए ज़्यादातर सेमिनार्स को हेल्ड किया जाता है। अब बात करते हैं स्लाइड की। देखिए seminar क्या है, एक स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल है जिनका फोकस क्या है, किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर एक तरीके से डिस्कशन करना। ये लेस फॉर्मली होते हैं और इनका फोकस किस पर होता है, डिस्कशन पर होता है, रादर देन किसी भी, अ, आइडिया को या किसी भी, अ, जो आपका डेटा है उसको प्रेजेंट करने पर, ठीक है। तो seminar जो होते हैं ना वो मैनेज किए जाते हैं, अ, लास्ट एक दिन के लिए, उससे ज़्यादा इसको एक्सटेंड नहीं किया जा सकता है। Seminar का मेन पर्पस क्या होता है, एक तरीके से एजुकेशन पर्पस के लिए, such as lecture where the participant जो होते हैं ना उनको एंगेज किया जाता है डिस्कशन के लिए, किसी अकेडमिक सब्जेक्ट के लिए। हम बोल सकते हैं कि seminar का मेन पर्पस क्या होता है, इसका मेन एम होता है कि एक बेटर अंडरस्टैंडिंग बने या बेटर नॉलेज प्रोवाइड की जाए किसी सब्जेक्ट मैटर पर, ठीक है। तो ये हमारे क्या होते हैं, seminar होते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं हमारा सेकंड टॉपिक जो कि हमारा conference है। Conference क्या होता है, देखिए conference एक फॉर्मल मीटिंग होती है। हम बोल सकते हैं कि एक तरीके से फॉर्मल मीटिंग जो ब्रेकआउट सेशंस के अंदर की जाती है, मतलब कि जो एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे के लिए नहीं होती, बल्कि एक दिन, दो दिन, तीन दिन conference जो है वो इन, एक दिन, दो दिन, तीन दिन के लिए जो एक तरीके से हेल्ड की जाती है। Conference के अंदर फिफ्टी टू थाउजेंड पीपल हो सकते हैं। अगर मैं बात करूं conference की, तो conference जो है वो एक तरीके से इसके अंदर क्या होता है, प्रोमिनेंट स्पीकर होते हैं या एक्सपर्ट्स होते हैं, जिनका मेन मोटिव क्या होता है, जो किसी सब्जेक्ट मैटर पर एक तरीके से आपस में क्या करते हैं, अ, आपस में डिस्कशन करने की जगह क्या करते हैं, अपने आइडियाज़ को प्रेजेंट करने पर मेन फोकस किया जाता है। मतलब कि इसके अंदर पोस्टर सेशंस और बैनर्स के थ्रू क्या किया जाता है, अपने आइडियाज़ और अपने डाटा को, अपने डेटा को जो है प्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। तो conference क्या होती है, देखिए conference का अगर मैं अल्टीमेट एम बताऊं ना, तो conference का अल्टीमेट होता है कि जो एंड अप, अ, आपकी conference जब एंड होगी तो कुछ ना कुछ ऐसा इनोवेटिव आइडियाज़ या कुछ कुछ ऐसी क्रिएटिव आइडियाज़, अ, लेकर के आने या कुछ ऐसे सजेशंस या रिकमेंडेशंस प्रोवाइड करनी, ताकि जिस चीज़ के लिए conference की जा रही है उसमें एक तरीके से आपको क्या हो सके, उस, वो बेटर हो सके आपकी, ठीक है।
तो conference ज़्यादातर किसके अंदर की जाती है? इंडस्ट्रीज़ और आपकी जो आपकी ट्रेड ट्रेड कॉन्फ्रेंसेज भी होती हैं, कुछ आपकी इंडस्ट्री से रिलेटेड होती हैं, कुछ बड़े बड़े बिजनेस से रिलेटेड आपकी conference होती हैं। तो बात करते हैं कि स्लाइड के अंदर क्या लिखा हुआ है। देखिए, एक फॉर्मल मीटिंग है जो ब्रेकआउट सेशंस के अंदर की जाती है, जो कि नेशनल और इंटरनेशनल दोनों तरह की हो सकती है। conference ना ज़्यादातर पोस्टर सेशंस और बैनर्स, वर्ड याद रखिएगा क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि पोस्टर सेशंस और बैनर्स के थ्रू डेटा को क्या किया जाता है, प्रेजेंट किया जाता है। conference लार्ज होती है साइज में, और जबकि मैं बात करूं seminar की तो वो क्या होते हैं, वो स्मॉल होते हैं साइज में, ठीक है। conference जो होती हैं वो अकेडमिक भी हो सकती हैं, ट्रेड भी हो सकती हैं, बड़े बड़े बिजनेसेस के अंदर भी यूज़ की जाती हैं, और मीडिया कॉन्फ्रेंसेज भी होती हैं, आपने देखा होगा रिलीजियस कॉन्फ्रेंसेज भी होती हैं। तो conference का मेन फोकस किस पर होता है? conference का मेन फोकस होता है ऑन न्यू ट्रेंड्स, नई नई अपॉर्चुनिटीज़ पर मेन फोकस होता है कि कुछ नई नई जो अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं, नई नई जो आ, आ, एक तरीके से उनके लिए कुछ नए नए इनोवेटिव आइडियाज़ हैं, उनके लिए सजेशंस एक तरीके से conference के अंदर किए जाते हैं, ठीक है। तो conference क्या है? एक innovative ideas and new informations can be exchange in all type of conferences. याद रखिएगा, प्रोमिनेंट स्पीकर और एक्सपर्ट्स इसके लिए अलग से होते हैं, ठीक है ना, जो अपने आइडियाज़ को प्रेजेंट करते हैं, ठीक है। उसके और फॉर्मल होती है ये। उसके बाद हम बात करते हैं कि दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, इससे आपको और बेटर क्लियर होगा। देखिए seminar क्या है? Seminar एक फॉर्म ऑफ अकेडमिक इंस्ट्रक्शन है। क्या है? अकेडमिक इंस्ट्रक्शन। जबकि conference क्या है? एक फॉर्मल मीटिंग है जिसका मेन मोटिव क्या होता है? मेन मोटिव होता है प्रॉब्लम सॉल्यूशन एंड कंसल्टेशन, ठीक है, कि एक तरीके से जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं या आने वाली जो प्रॉब्लम्स हैं उनसे रिलेटेड कुछ ना कुछ कंसल्ट करना, ठीक है। Seminar जो होती हैं वो वन डे के लिए हो सकती हैं, लेकिन conference हमारी एक से ज़्यादा दिन के लिए भी हो सकती हैं। Seminar लेस फॉर्मली होती हैं, जबकि conference हमारी मोस्ट मोर फॉर्मल होती हैं, ठीक है। Seminar का मेन मोटिव क्या होता है? डिस्कशन, जबकि conference का मेन मोटिव होता है प्रेजेंटेशन। वो डिस्कशन पर नहीं बल्कि प्रेजेंटेशन पर मोर फोकस करती है। उसके बाद हम बात करते हैं कुछ क्वेश्चंस, मैंने प्रैक्टिस क्वेश्चंस यहाँ पर दिए हुए हैं, जिनमें सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, पॉज करिएगा वीडियो को और उसके बाद इसका आंसर देने की कोशिश कीजिएगा। देखिए, एक small event which held in college और institutions where many expertise organize lecture और event for student is called. अब इस क्वेश्चन के अंदर ही आपका आंसर छिपा हुआ है। कैसे? कि एक स्मॉल इवेंट के बारे में बात कर रहा है, दूसरा इसने कहा है कि कॉलेज और इंस्टीट्यूशन की बात कर रहा है, तीसरा एक्सपर्टीज है लेकिन क्या कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज कर रहे हैं लेक्चर को। यहाँ से डायरेक्ट आंसर निकल रहा है, क्या है आंसर? Seminar. उसके बाद हम बात करते हैं हमारा सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है, देखिए सेकंड क्वेश्चन है स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल जो कि फोकस कर रहा है डिस्कशन रादर देन प्रेजेंटेशन। अभी बताया था मैंने डिस्कशन रादर देन प्रेजेंटेशन किसका मेन फोकस है? Seminar का मेन फोकस होता है, ठीक है। उसके बाद हम सेकंड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन है हमारा, in which of these people with similar interest contribute with their knowledge. देखिए मैंने अभी आपको बताया था कि कौन सी, कौन सा ऐसा जो एक तरीके से मतलब बोल सकती हूँ कि फॉर्म ऑफ इंस्ट्रक्शन है जिसका मेन मोटिव क्या है, जिसका मेन मोटिव है इंटरेस्ट क्या बोल रहा है कि similar interest contribute with their knowledge. जिसका मेन मोटिव क्या है? जिसका मेन मोटिव है कुछ न्यू इनोवेटिव आइडियाज आए, नए सजेशंस आए, नए रिकमेंडेशंस आए। किसका मेन मोटिव है? और कॉमन बैकग्राउंड के पीपल हैं, कॉमन एक तरीके से इंटरेस्ट वाले पीपल हैं। किसका मेन मोटिव है ये? ये हमारा है conference का मेन मोटिव। तो यहाँ पर आंसर क्या हुआ आपका? conference हुआ। उसके बाद हम बात करते हैं हमारा फोर्थ क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, जो कि देखिए अभी मैंने बताया था आपको कि पोस्टर सेशन और banner are used in the presentation of topic. अगर आप किसी टॉपिक को प्रेजेंट कर रहे हो, वहां पर आप पोस्टर सेशन और बैनर का यूज कर रहे हो, तो आप किसका यूज करोगे? आप किसके बारे में बात कर रहे हैं? यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किसके बारे में? हम बात कर रहे हैं conference के बारे में, क्योंकि conference के अंदर ही प्रेजेंटेशन पर फोकस किया जाता है रादर देन डिस्कशन। ठीक है, तो I hope आपको ये टॉपिक क्लियर हुआ होगा। मैंने कुछ क्वेश्चंस के थ्रू भी आपको टॉपिक क्लियर कराने की कोशिश की है। तो thank you so much. And आप जितने भी अपने वीडियो, अपने जितने भी कमेंट्स मेरे लिए uh, लिखते हैं, अप, मुझे अप्रिशिएट करते हैं, उन सभी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much.